दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को उन TV ACTORS के बारे में बताएंगे जो कि bollywood के एक्टर्स से ज्यादा पैसे कमाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और सबसे पहले बात करते हैं नंबर एक, कपिल शर्मा। आज ये बंदा एक दिन में 50 लाख रुपए कमा लेता है। ये कोई और नहीं बल्कि भारतीय टीवी के कॉमेडी किंग कपिल शर्मा हैं। इनकी जिंदगी का सफर इतना आसान नहीं था। कपिल को छोटी सी उम्र में ही अपने घर का पूरा बोझ उठाना पड़ा था, जहां अपने पिता के इलाज के लिए पीसीओ बूथ से लेकर कपड़े के मिल तक में काम करना पड़ा था, जिसके लिए उन्हें सिर्फ 1500 से 2000 रुपए मिलते थे। लेकिन इतनी सारी परेशानियों के बावजूद कपिल ने हार नहीं मानी और अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए कॉलेज करने लगे। यहीं से इनकी जिंदगी में एक्टिंग और थिएटर ने एंट्री मारी और यहीं से कपिल धीरे-धीरे सफलता की सीढ़ियां चढ़ते गए और आज इनकी सफलता की लिस्ट इतनी लंबी हो चुकी है कि आज कपिल शर्मा के कुल नेटवर्थ देखी जाए तो 250 करोड़ रुपए है। नंबर दो, मिशाल रहेजा। पिछले 15 सालों से हर घर के टीवी स्क्रीन पर अपने टैलेंट की बरसात करने वाले मिशाल रहेजा एक एपिसोड का 1 से 2 लाख रुपए चार्ज करते हैं। पिछले 15 सालों में अगर इन्हें कोई किसी रोल के लिए सबसे ज्यादा जानता है तो है लागी तुझसे लगन सीरियल के दत्ता भाऊ। इस सीरियल से ये इतने फेमस हुए कि उस समय के सबसे ज्यादा फीस लेने वाले एक्ट्रेस के लिस्ट में शामिल हो गए, जिसके बाद इन्होंने कई टीवी शोज जैसे मानो या ना मानो दो, कुमकुम भाग्य और इश्क का रंग सफेद में भी अपना जलवा दिखाया था। ये है मोहब्बतें की जान। टीवी शोज में करण ने रमन भल्ला के कैरेक्टर से सभी घरों में अपनी पहचान बना ली थी, लेकिन इससे पहले करण ने टीवी इंडस्ट्री में साल 2005 में ही कदम रख दिए थे और तब ये रमन भल्ला बनने से पहले ये लोगों के दिलों पर रॉबी सबरवाल के नाम से राज कर रहे थे। तब भी इन्हें दर्शकों का उतना ही प्यार मिला था जितना ये मोहब्बतें की जान में रमन भल्ला बनने पर मिली है। करण एक एपिसोड करने का 1 लाख से 1,50,000 रुपए चार्ज करते हैं। नंबर 3, सुनील ग्रोवर। सुनील ग्रोवर जो कि एक समय में मात्र 500 रुपए में अपना गुजारा करते थे। वैसे सभी लोग इन्हें इनके असल नाम से कम बल्कि गुत्थी के नाम से ज्यादा जानते हैं। क्या आपको पता है कि सुनील ग्रोवर ने गुत्थी के कैरेक्टर से पहले ही 1995 में एक्टिंग की दुनिया में कदम रख दिया था, लेकिन उस समय इन्हें कुछ खास फेम नहीं मिला। फिर उन्हें एक रेडियो शो में काम करने का मौका मिला जिसका नाम था हंसी के फव्वारे, और वहीं से ये इतने फेमस हुए कि उन्हें कपिल के शो में गुत्थी के किरदार का ऑफर मिला, जिसके बाद न केवल जनता ने इनके किरदार को पसंद किया बल्कि ये और भी ज्यादा फेमस होते चले गए। यही नेम और फेम की वजह से आज सुनील ग्रोवर एक एपिसोड करने का 10 से 12 लाख रुपए चार्ज करते हैं। नंबर 4, अंकिता लोखंडे। अंकिता लोखंडे को पहचान एकता कपूर के सुपरहिट शो पवित्र रिश्ता से मिली थी, जब इन्हें अर्चना के रूप में लोगों के सामने आने का मौका मिला था, जिसकी वजह से लोग इन्हें अंकिता से ज्यादा अर्चना के नाम से जानने लगे थे। यही वजह है कि अंकिता एक एपिसोड का एक लाख पचास हजार रुपए चार्ज करती हैं। Number पाँच, Hina Khan. Hina Khan TV industry की सबसे ज्यादा फीस चार्ज करने वाली एक्ट्रेस में से एक थी। ये रिश्ता क्या कहलाता है सीरियल से देश भर में मशहूर हुई हिना एक एपिसोड के दो लाख रुपए से भी ज्यादा चार्ज करती हैं। यही नहीं, बिग बॉस इलेवन जीतने के बाद हिना खान के फेम में और चार चांद लग गए थे, जिसके बाद हिना बड़े पर्दे पर भी नजर आई, जहां उनकी पहली बॉलीवुड फिल्म हैक थी। हिना सिर्फ एक्टिंग से ही नहीं बल्कि एडवर्टीजमेंट से भी अच्छा खासा कमा लेती हैं। अगर इनकी नेटवर्थ की बात करें तो हिना की नेटवर्थ तिरपन करोड़ रुपए है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने सगे संबंधियों में शेयर करना ना भूलें।